हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी बच्चों। और आज काफ़ी महत्वपूर्ण ये आप वीडियो पर आ चुके हैं, क्योंकि ऐसे बच्चे जो केमिस्ट्री में बहुत ही वीक हैं और कम समय में कुछ पढ़ना चाहते हैं, कुछ तैयारी करना चाहते हैं, तो उनके लिए सुनहरा अवसर अब आ चुका है। मैं लगातार आप लोगों के लिए क्लासेस ला रहा हूँ। इंपॉर्टेंट जो भी क्वेश्चन अब आपको कराया जा रहा है उसका एक अलग से प्लेलिस्ट बना दिया गया है, उसी से आप लोग देखें। देखिए, ये आपका प्री बोर्ड का पेपर है और इसमें कुछ ऐसे प्रश्न हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो बच्चे नहीं पढ़ते हैं, उनको मैं सोल्यूशन कराने वाला हूं। आज थोड़ा सा वीडियो लंबा होने वाला है, लेकिन आज मज़ेदार वीडियो आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले आप लोग देखेंगे पहला क्वेश्चन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, यहाँ से देखेंगे। प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक एल्कोहल का विभेद करने की विधि में ऑक्सीकरण और विहाइड्रोजनीकरण विधि को समझाइए। ये आपका पहला क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन आप पढ़ेंगे यहाँ पे, फिनाल के से आप कैसे प्राप्त करोगे, two four six trinitrophenol, benzene, ortho एवं पैराक्रिसाल। तो सबसे पहले बच्चों क्यों ना हम इसको पहले हल कर लेते हैं, फिनाल से कैसे प्राप्त करेंगे। तो पहला जो हमारा है टू फोर सिक्स ट्राईनाइट्रोफिनाल। तो चलिए शुरू करेंगे। हम यहाँ पर लिखते हैं फिनाल से बच्चों, किससे बना रहे हैं, फिनाल से। थोड़ा समझने की कोशिश करना आप लोग, यदि समझ लोगे तो आप नोट्स भी बनाना चाहो तो बना सकते हो। हमें टू फोर सिक्स नाइट्रोफिनाल बनाना है, ट्राई नाइट्रोफिनाल मतलब नाइट्रो समूह जुड़ना है। तो जब भी नाइट्रो समूह जोड़ा जाता है उसे कहते हैं नाइट्रीकरण। थोड़ा सा फोकस करना माइंड में भाई। फिनाल से बनाएंगे तो फिनाल का कुछ इस प्रकार से फार्मूला आप सबको पता है। ये बेंजीन रिंग है बच्चों, यहाँ पे जोड़ दो OH तो ये फिनाल हो गया। और नाइट्रीकरण में नाइट्रिक एसिड लेते हैं एच एन ओ थ्री, ठीक है। और जब ये नाइट्रीकरण कराते हैं तो ये जो नाइट्रीकरण क्रिया है सांद्र H two S O four के उपस्थिति में होता है, सांद्र H two S O four के उपस्थिति में होता है। तो जब नाइट्रीकरण होगा बच्चों तो एच एन ओ थ्री जुड़ेगा। कहाँ कहाँ जुड़ेगा, कितने कितने नंबर पे, क्वेश्चन पे ही दे के रखा है, दो नंबर पे। यहाँ पे ओ एच है तो दो नंबर पे नाइट्रो जुड़ गया, ठीक है। इसके बाद ये फोर नंबर पर नाइट्रो जुड़ गया, फिर यहाँ पर आपका सिक्स नंबर हो गया तो सिक्स नंबर पर नाइट्रो जुड़ गया। देखो यहाँ से H निकलेगा, कितने नाइट्रो जुड़े, तीन, तो तीन का मल्टीप्लाई करो तो तीन जगह से हाइड्रोजन निकलेगा और तीन तो मतलब माइनस तीन एच टू ओ बाहर हो जाएगा। ये हमारा बन चुका है। कैसे प्राप्त करोगे, फिनाल से ट्राइनाइट्रोफिनाल। यार कितना सिंपल है, कठिन है नहीं, बस थोड़ा सा आपको फोकस करना है, थोड़ा सा मेहनत करना है और हम आपके साथ चलेंगे भैया, आप भी हमारे साथ चलोगे। निरंतर मेहनत करने के लिए जब हम तैयार हैं तो आप क्यों नहीं। ठीक, पहला हो गया बच्चों। दूसरा हमको बनाना है बेंजीन। ये पहला हो गया रिएक्शन ना, दूसरा बनाना है बेंजीन। किससे बनाना है, फिनाल से। तो फिनाल कुछ इस प्रकार से यहाँ पे ओ एच जुड़ा है तो ये फिनाल है, इसमें कोई है ही नहीं। इसकी क्रिया आप जिंक से करा दो और इसको गर्म कर दो, बस सिंपल है। यहाँ पे गर्म करोगे तो ऑक्सीजन को निकल कर ये है ना, ले जाएगा। तो भैया यहाँ पर बचेगा एच, तो ये आपका बेंजीन बन गया है, ठीक है, परेशान मत होना, जेड एन ओ निकल गया। हर एक कार्बन के पास एक हाइड्रोजन रहता है, ये आप परेशान मत होना कि सर आपने गलत बता दिया, भाई इसको थोड़ा सा अच्छे से लिखना। तो ये आपने ओ एच करा, यहाँ पे जेड एन करा और यहाँ पे आप इसको गर्म कर दो तो ये बेंजीन रिंग बन गया। हाइड्रोजन मत दर्शाओ ना भाई, ये लो, अब तो ठीक है, अब तो कोई परेशानी नहीं है। क्लियर है कि हमने फिनाल से बना दिया बेंजीन। आर्थो एवं पैराक्रिसाल बनाना बच्चों, क्या बनाना है? आर्थो एवं पैराक्रिसाल किससे बनाना है? फिनाल से। तो हमको फिनाल ही लेकर चलना है। अच्छा, क्रिसाल का फार्मूला क्या होता है मैं भी आपको बताऊंगा। आप एल्किलीकरण करा दो, देखो एल्किल समूह का जोड़ना एल्किलीकरण कहलाता है, ये फिनाल है। तीसरा चीज है ना एल्किलीकरण, इसके लिए आप एल्किल हैलाइड जिसे C H three C L यहाँ पे जोड़ दो, इसकी क्रिया करा दो। ये फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया एक प्रकार से, कौन सा अपक्रिया? फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया है। फिनाल के लिए फ्रीडल क्राफ्ट पढ़ रहा हूं, ठीक है। चलिए भाई, अब यहां से जैसे क्लोरीन है, क्लोरीन क्या करेगा, यहां से एक हाइड्रोजन निकाल करके एच सी एल बाहर करेगा, सिंपल है, सबको पता है। तो जब भी फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया होता है तो निर्जल A L C L three की उपस्थिति में होता है। अब क्या बनाएगा, आर्थोपैराक्रिसाल, जैसे आपके पास ए ओ एच है, इसका अर्थो समूह यहाँ पे सी एच थ्री जोड़ दो तो ये आर्थोक्रिसाल बना लिया, और कुछ मात्रा में पैरा भी बनाता है। तो यहाँ पे आपका ओ एच है बच्चों, इसके अपोजिट में सी एच थ्री जोड़ दो तो ये पैरा हो गया, ये आर्थो क्रिसाल बना लिया, ये पैरा क्रिसाल बन गया। तो देखो आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट हो गया ना फिनाल। अथवा सहित करना है, छोड़ना नहीं है, अथवा सहित आपको करना बच्चों। फिनाल से हमने बना दिया two four six nitrophenol, benzene और अर्थो एवं पैराक्रिसाल। आज जितना भी हो जाएगा आज कर लेंगे, आगे भी हम आपको कराते रहेंगे। इसके बाद प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक एल्कोहल का आप ऑक्सीकरण या विहाइड्रोजनीकरण या बोला है इसमें, मतलब चाहे आप ऑक्सीकरण से करो या विहाइड्रोजनीकरण, लेकिन हम तो भाई यहाँ पर आपको पढ़ाने आए हैं, समझाने आए हैं, तो हम केवल ऐसा नहीं कि ऑक्सीकरण समझा देंगे विहाइड्रोजनीकरण नहीं, अरे भाई हम दोनों चीज समझाएंगे। हमने क्या कहा, यहां पर आप पढ़ने वाले हो एल्कोहल का, क्या पढ़ोगे? एल्कोहल का। पहले बच्चों पढ़ोगे ऑक्सीकरण, क्या ऑक्सीकरण? भाई हम आपको समझाने आए हैं, समझ रहे ना, ऐसा नहीं है कि हम पेपर सॉल्व के एक क्वेश्चन तो फिर अथवा वाला करें ही नहीं, भाई कुछ भी आ सकता है ना बोर्ड एग्जाम में, तो हमको पढ़ना चाहिए। ये क्यों दिया गया है प्री बोर्ड के इतने चार सेट? भाई आप लोग बेहतर रूप से तैयारी करो, किसी भी स्टेट बोर्ड से हो बच्चों, सबको पढ़ लेना चाहिए ऐसे अपक्रियाएं। तो ऑक्सीकरण में क्या होता है, ऑक्सीजन का ग्रहण करना, ठीक है। देखो जो आपका प्राथमिक एल्कोहल होता है वो पहले एल्डिहाइड में बदलता है, फिर बच्चों ऑक्सीकृत होकर के अम्ल में बदल जाता है। कैसे बदलेगा, ठीक है, देखिएगा प्राथमिक एल्कोहल का पहचान क्या है आप ही बताओ। यहाँ पे देखो बच्चों C H three C H two O H, मैं आपको रासायनिक अपक्रिया समझाऊंगा, आप लोग समझते चलिएगा।
अब इसका ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण में ऑक्सीकारक कोई बता दो, ऑक्सीकारक बता दो, तो यहाँ पर ऑक्सीकारक ले K two C R two O seven potassium permanganate, साथ में H two S O four ले लो। ध्यान ये रखना है ऑक्सीजन आप ना भी लिखोगे तो भी चलेगा। अब ये बच्चों एल्डिहाइड में कैसे बदलेगा, प्राथमिक अल्कोहल है ना, तो यहाँ पे सी एच थ्री है और C H two C H O कर दो, तो एच टू ओ बाहर हो गया, बाकी ऑक्सीजन का ऑक्सीकृत हो गया। अगले स्टेप में फिर से जब ऑक्सीकरण होता है तो जब ऑक्सीजन ग्रहण होगा तो क्या बनाएगा, C H three C O O H, यानी अम्ल बना देता है। क्या बना देता है, अम्ल बना देता है। ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं है, चीजें समझ गए भाई साहब कि प्राथमिक अल्कोहल का ऑक्सीकरण हमने ऑक्सीकारक की उपस्थिति पे ही कराया है, ऑक्सीकारक के उपस्थिति पे ही कराया है। तो जब हमने प्राथमिक अल्कोहल लिया, ये प्राथमिक अल्कोहल है, आप लिख सकते हो कि प्राथमिक अल्कोहल की बात चल रही है, तो प्राथमिक अल्कोहल का हमने ऑक्सीकरण कराया है, ऑक्सीकारक हमने ले लिया। अब हम बात करेंगे द्वितीयक अल्कोहल। द्वितीयक अल्कोहल में कितने एल्किल ग्रुप होते हैं, एल्कोहल दो एल्किल ग्रुप होते हैं। ठीक, चलते हैं भैया, इसको समझा रहे हैं, दो एल्किल ग्रुप लेकर चलना, जैसे C H three, C H three, C H O H, ये हमारा द्वितीयक अल्कोहल हो गया। अब इसका जब ऑक्सीकरण होगा, ऑक्सीकरण में क्या लोगे भाई, K two C R two O seven और H two S O four. इस बार एच टू ओ निकल जाएगा, तो जब ऑक्सीकरण होगा तो कीटोन बनाएगा। क्या बनाएगा, कीटोन बनाएगा। और अगले स्टेप में बच्चों ये फिर से ऑक्सीकृत होता है, तो एक अणु तो अम्ल का बन जाएगा C H three C O O H, ठीक है, और यहां से बचेगा हमारा कार्बन, कार्बन बेचारा अकेला हो जाएगा ना, तो कार्बन जब बचेगा तो भाई C H three C O H, तो कार्बन जो होता है वो बदलता है सी ओ टू में। और बच्चों जो हमारा एक्स्ट्रा एच बचेगा, दो एच, एक एच तो यहाँ चला गया, तो ए एच टू ओ के रूप में बाहर हो जाता है। ये हम ऑक्सीकरण कर रहे हैं द्वितीयक अल्कोहल की, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए फिर से तृतीयक अल्कोहल में चलते हैं। तृतीयक अल्कोहल ये हमारा सेकेंडरी हो गया, तीसरा है टर्सरी, तृतीयक अल्कोहल। सब कुछ आप बेहतर रूप से समझोगे, आज टाइम लगेगा बच्चों, अब क्रियाएं समझने जा रहे हो ना, हम लगातार अभिक्रिया करा रहे हैं, अभिक्रिया मैक्सिमम अभिक्रिया कराने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जितना हम प्रैक्टिस आपको कराएंगे, जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपसे बनेगा। तृतीयक अल्कोहल में क्या होता है, तीन alkyl group C H three, C H three, C H three, ये कार्बन है और इस कार्बन के साथ ओ एच है। हम किस क्या करा रहे हैं, ऑक्सीकरण K two C R two O seven H two S O four. अब इसमें क्या होगा, ये भी हमारा एक कम कार्बन परमाणु का, एक कम कार्बन परमाणु हो जाए, जैसे इसमें कितने कार्बन है, चार कार्बन है, तो यहाँ पर तीन कार्बन का ही कीटोन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर यदि हम आपसे कहते हैं भाई चार कार्बन है, देख लो आप लोग, चार कार्बन है ना, तो इससे बनेगा तीन कार्बन का C H three, C H three और यहाँ पर आपका कीटोन बन गया। और फिर आपका क्या होता है, ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण जब होता है तो फिर ये जैसे कीटोन से ऑक्सीकृत हुआ क्या बनाया, C H three C O H अम्ल, सी ओ टू, जो एच बचा वो एच टू ओ के रूप में बदल जाता है बच्चों। अब जैसे ये अभिक्रिया हो गया, आपको एक डाउट होता होगा कि सर जैसे यहाँ चार कार्बन था तो तीन कार्बन, क्या कोई और उत्पाद बनता है? तो यहाँ पर एक अम्ल बन जाता है सी, ऐसा नहीं, एच सी ओ एच, एक कार्बन का अम्ल यही तो होगा, फार्मिक अम्ल भी यहाँ पे बनता है ऑक्सीकरण की क्रिया के फलस्वरूप। और लंबा चौड़ा प्रोसेस है बच्चों, लेकिन जितना हम शॉर्ट तरीके से समझा रहे हैं उतने ही शॉर्ट तरीके से आप समझ लो, ठीक है। प्राथमिक अल्कोहल का ऑक्सीकरण, फिर द्वितीयक अल्कोहल का ऑक्सीकरण, फिर तृतीयक अल्कोहल का ऑक्सीकरण। तो ऑक्सीकरण भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब बात करेंगे हम विहाइड्रोजनीकरण परीक्षण, चाहे वो प्राथमिक अल्कोहल हो, द्वितीयक अल्कोहल, चाहे तृतीयक अल्कोहल, तीनों में हम विहाइड्रोजनीकरण पढ़ेंगे। विहाइड्रोजनीकरण मतलब हाइड्रोजन निकालना है, ठीक है। अब चलो मैं हाइड्रोजन निकाल कर आपको दिखाता हूँ हाइड्रोजन कैसे निकालेंगे। प्राथमिक अल्कोहल, ठीक है, C H three C H two O H, ये प्राथमिक अल्कोहल। द्वितीयक alcohol C H three C H three, यहाँ पे सी एच ओ एच, ये द्वितीयक अल्कोहल। तीसरा नंबर तृतीयक alcohol C H three C H three C H three, ये बच्चों कार्बन के साथ ओ एच है। ध्यान ये रखना है आपको, लिखना क्या है विहाइड्रोजनीकरण परीक्षण में कि जब अल्कोहल के बाष्प को अपचयित एवं गर्म तावे पर 300 डिग्री सेल्सियस ताप पर, मतलब गर्म तावे पर, यानी हम कॉपर लेंगे 300 डिग्री सेल्सियस ताप पर, सभी में कॉपर 300 डिग्री सेल्सियस ताप पर, कॉपर 300 डिग्री सेल्सियस ताप पर जब लेते हैं बच्चों, तो ये अल्कोहल है जो है विहाइड्रोजनीकरण के फलस्वरूप हाइड्रोजन गैस निकालता है। जैसे यहाँ पे OH निकाल दो आप, सॉरी H2O निकाल दो, H2, H2 hydrogen निकालना है ना, तो बचेगा क्या, CH3 बचेगा, CHO बचेगा, एल्डिहाइड बचा। यहां से आप H और H मिलाकर H2O निकालो, H2 बस निकाला ना, हाइड्रोजन बस निकाला। विहाइड्रोजनीकरण मतलब हाइड्रोजन, निर्जलीकरण में H2O निकलेगा, लेकिन केवल और केवल यहां पर हाइड्रोजन इन दोनों में से निकलेगा, इन दोनों में से, ठीक है। चलो इसमें भी करो, C H three, C H three और यहाँ पर C हो जाएगा, कीटोन बनाएगा। लेकिन यहाँ पर सिंगल हाइड्रोजन है, तो ये सिंगल हाइड्रोजन बच्चों किसके साथ, यदि इसके साथ हाइड्रोजन निकालेगा तो ऑक्सीजन बेचारा कहाँ जाएगा। इस स्थिति में यहाँ से आपका एक हाइड्रोजन निकलता है, यहाँ से एक हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के साथ इसमें H2 बनाता है, बचेगा क्या, सी एच थ्री बचेगा, सी एच थ्री बचेगा, यहाँ पे कार्बन है और ये कार्बन भी बचा सी एच टू, दो ही कार्बन तो है तो दो बंध बना लेता है। तो ये प्राथमिक एल्कोहल का भी हाइड्रोजनीकरण, द्वितीयक एल्कोहल, तृतीयक एल्कोहल का भी हाइड्रोजनीकरण बना, और सभी में से हाइड्रोजन तो निकला ना भाई, यहाँ भी हाइड्रोजन निकला, यहाँ भी हाइड्रोजन निकला, यहाँ भी हाइड्रोजन निकला, लेकिन वो जल के रूप में निकला। तो ये हो गया आपका क्या बन गया आपका विहाइड्रोजनीकरण।
विहाइड्रोजनीकरण। क्वेश्चन से मैं आंसर समझा रहा हूं, बाकी आप लोग नोट्स तैयार किए ही होंगे कि ये कहां से क्वेश्चन आ गए, वो आपसे बनना चाहिए। चलें बच्चों आगे चलिए। अगला नंबर देखो, सेंडमेयर अपक्रिया, हुंसडीकर, बूटज फिटिंग और फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया। फटाफट ये चैप्टर टेन हेलो एल्केन का है, इसको फटाफट हम एक एक लाइन में आपको समझ, केवल अपक्रिया समझाना है। हाँ, अपक्रिया समझाते समय आपको हिंदी भी लिखना होगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सेंडमेयर की, ठीक है। सेंडमेयर अपक्रिया, देखो यदि आपसे अपक्रिया बन रहा है तो बच्चों आप लोग हिंदी अपने से लिख सकते हो, या कि आपसे हिंदी बन रहा है तो अपक्रिया अपने से बना सकते हो। एरोमेटिक प्राथमिक एमीन पर हम नाइट्रस अम्ल की क्रिया कराते हैं तो हमारा डाइजोनियम लवण बनता है और उस डाइजोनियम लवण से हेलोएरीन बनाते हैं। जैसे आपका भैया C six H five N H two, ये आपका एरोमेटिक एमीन है। यदि हम आपसे कह दें कि एच एन ओ टू ये आपका नाइट्रस अम्ल और एच सी एल का मिश्रण लेते हैं तो ये बनाता है बच्चों डाइजोनियम लवण। डाइजोनियम लवण कैसे बनाएगा? सी सिक्स एच फाइव और आपका यहां से एन और एन, तो एन टू सी एल हो जाता है, एन टू सी एल, और यहाँ पे एच और यहाँ से ओ एच भाई निकलेगा तो एच टू ओ के रूप में बाहर एच टू ओ निकालेगा, दो ऑक्सीजन तो टू एच टू ओ निकलेगा, कोई परेशानी नहीं, ठीक है। सबसे पहले हमने प्राथमिक एमीन, वो भी आपका एरोमेटिक प्राथमिक एमीन लिया हमने, और इसकी हमने क्रिया H N O two H C L के साथ लगभग चार से पाँच डिग्री सेल्सियस ताप पर क्रिया कराते हैं तो बेंजोनी, बेंजीन डाइजोनियम लवण बनता है, जिसकी क्रिया हम क्यूप्रस क्लोराइड सी you C L के उपस्थिति में अम्लीय माध्यम में कराते हैं तो हमें यहाँ से एन टू निकलता है तो मिल जाता है क्लोरोबेंजीन। क्या बन जा, मिल जाता है संगत, जिसे हैलोजन परमाणु जो भी है वो होगा उसी के संगत हैलोजन परमाणु का ये यौगिक मिलेगा। तो ये हमारा एन टू जो है बच्चों वो बाहर हो गया, ठीक। ये हमारा सेंडमेयर अपक्रिया है कि एरोमेटिक प्राथमिक एमीन को हमने एच एन ओ टू के साथ अभिक्रिया कराया तो बेंजीन डाइजोनियम लवण मिला, जिसको क्यूप्रस, क्यूप्रस क्लोराइड यानी क्यूप्रस है ना क्लोराइड और उसके संगत हैलोजन अम्ल की उपस्थिति में विघटन कराया तो हैलोएरीन प्राप्त हो गया। ये सेंडमेयर अपक्रिया है। मैं आपको समझा रहा हूं, आपको लिखना है, ठीक है, जैसा मैं बोल रहा हूं, हालांकि मैंने सब कुछ कराया, यहां पर सिर्फ समझाना है तो सुपर फास्ट रिवीजन है भाई। हुंसडीकर अपक्रिया बच्चों, हुंसडीकर भी मैंने जैसे जब मैं पढ़ाया था बनाने की विधि में तो आपको बताया था कि आपका एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल का सिल्वर लवण, ठीक है, कार्बोक्सिलिक अम्ल सी ओ ओ एच होता है, होता है कि नहीं? यदि उसमें आप ए जी जोड़ दो तो सिल्वर का हो गया। एरोमेटिक मतलब सी सिक्स एच फाइव। दूसरा नंबर देख रहे हैं, देखो एरोमेटिक, आप देखो एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल का सिल्वर लवण हो गया, इसको हम ब्रोमीन से क्रिया कराते हैं, ब्रोमीन के साथ क्रिया कराते हैं, ठीक है, ब्रोमीन के साथ B R two किसके उपस्थिति में? कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में। तो एक Ag और एक बी आर यहाँ से निकलता है तो ए जी बी आर बनाता है। क्या बनाता है? ए जी बी आर बनाता है। प्लस यहाँ से C double O C O two बनाता है। बाकी जो आपका बचा सी सिक्स एच फाइव और बी आर, ये आपका बचा बच्चों ब्रोमोबेंजीन। ठीक है, तो ये हमारा बन गया क्या, कौन सी अपक्रिया? हुन्सडीकर अपक्रिया। अब हुन्सडीकर अपक्रिया पूछेगा तो आपको क्या लिखना है कि एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल के सिल्वर लवण, देखो ये सिल्वर है एजी, तो एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल के सिल्वर लवण को ब्रोमीन के साथ गर्म करने पर, कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में ब्रोमीन के साथ गर्म करने पर हमें हेलो एरीन प्राप्त हो जाता है, ब्रोमोबेंजीन प्राप्त हो जाता है। भाई ब्रोमीन से कराए तो ब्रोमोबेंजीन, क्लोरीन होता तो क्लोरोबेंजीन बनता, ये चीज हो गया बच्चों। अब आपका आ गया बूटज फिटिंग अपक्रिया। देखो तीन अपक्रियाएं हैं, बूटज अपक्रिया, बूटज फिटिंग और फिटिंग अपक्रिया। इन तीनों अपक्रिया में मिलता जुलता अपक्रिया रहता है। अब यहाँ पर क्या बोला है, बूटज फिटिंग। देखो बूटज फिटिंग में होता क्या है कि चाहे आप बूटज अपक्रिया कराओ या फिटिंग अपक्रिया कराओ, तीनों अपक्रिया मैं एक साथ लेकर चलता हूं, ठीक है, तब कुछ आपको मजा आएगा। मैं यहां पर लिखता हूं एक बूटज अपक्रिया, ठीक है, बूटज अपक्रिया, भाई पढ़ रहे हैं ना, रिवीजन कर रहे हैं। और यहां पर मैं बूटज फिटिंग अपक्रिया, बूटज फिटिंग अपक्रिया, और फिर मैं यहां पर ले लूंगा फिटिंग अपक्रिया। तीनों सेम अपक्रिया है, ठीक है, तीनों सेम अपक्रिया बच्चों लेकर चलता हूं, दूसरे पेज में लेकर चलता हूं, थोड़ा सा अच्छे तरीके से समझाना है तो पहले मैं बूटज अपक्रिया लेकर चलता हूं, ठीक। देखिएगा थोड़ा सा, जैसे मैंने ले लिया बच्चों alkyl group, alkyl chloride, sodium के साथ ही क्रिया करा दिया, यहां पर एल्किल ग्रुप ही ले लिया, तो ये मेरा हो गया बूटज अपक्रिया। अब मैंने ले लिया एक साइड फेनिल ग्रुप वाला, मतलब जैसे क्लोरोबेंजीन, और ये टू एन ए ही ले लिया, और एक साइड मेरा एल्किल, ठीक है, एल्किल हैलाइड है, और एक साइड एरिल हैलाइड है। अब मैं यदि ले लूं दोनों साइड टू एन ए और इधर भी C six H five C L, ठीक। अब सबके सब जो अभिक्रिया होंगे शुष्क ईथर, ठीक है, ये भी जो होगा बच्चों शुष्क ईथर के उपस्थिति में, ये भी जो अभिक्रिया होगा बच्चों शुष्क ईथर की उपस्थिति में, सबके सब शुष्क ईथर की उपस्थिति में ही हो रहे हैं, सबके सब शुष्क ईथर की उपस्थिति में हो रहे हैं। अब देखो यहां से जो Na है Cl को उठाएगा NaCl, तो टू NaCl इसमें भी बनेगा, इसमें भी टू NaCl ही बनेगा, इसमें भी टू NaCl ही बनेगा। देख लो कोई दिक्कत नहीं है।
बचा C H three C H three, तो यहाँ पर जोड़ो C H three C H three, यहाँ पे आपका तो C six H five C H three, यहाँ पर दोनों में तो C six H five C six H five. ये देखो, देखो जरा, तो हमने क्या लिया बच्चों, थोड़ा आप समझ लो कि हमने ले लिया एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड के दो अणु सोडियम के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में कराया तो हमें पैराफिन प्राप्त हो गया, मतलब यहाँ पर डाई एल्किल ग्रुप जुड़ गया ना हमारा, तो ये हमारा बुर्टज अपक्रिया कहलाया, ठीक है। और जब हमने एक एरिल हैलाइड लिया और एक एल्किल हैलाइड, तो बुर्टज फिटिंग अपक्रिया कहलाया, बुर्टज फिटिंग अपक्रिया कहलाया। और जब हमने दोनों एरिल हैलाइड ले लिया तो ये फिटिंग अपक्रिया है, फिटिंग अपक्रिया है। आगे मिलता भी जाएगा बच्चों, देखो अभी दो ही तीन क्वेश्चन समझाते समझाते तीन ही क्वेश्चन में साला इतना हो गया, लेकिन अपक्रिया भी तो दस से अधिक हो गए। अब देखो इसको कभी ऐसा भी देखने को मिल जाता है, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, यार हमारे सर तो ऐसे पढ़ाए थे, आपने तो सर गलत पढ़ा दिया, पहले कुछ और पढ़ाए थे अब कुछ और पढ़ा दिया। अब इस स्थिति में यहाँ से सी एल उठा, टू एन ए को उठाया, भाई ये डाईफेनिल बनाता है, ये डाईफेनिल है, ठीक है, और two N A C L बाहर हो गया। ये ईथर की उपस्थिति में हो रहा है, शुष्क ईथर की उपस्थिति में हो रहा है। तो इस प्रकार से देखो ये सारे चार रिएक्शन हो गए। अभी और बचा भैया एक फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया बचा है, फ्रीडल क्राफ्ट करा दो, इसके बाद जो आगे क्वेश्चन है अगले वीडियो में। तो फ्रीडल क्राफ्ट अभी इसके पहले भी हमने बताया कि एल्किलीकरण होगा, वहां पे फ्रीडल क्राफ्ट होगा और निर्जल A L C L three की उपस्थिति में होगा। तो भाई हम यहाँ पर क्लोरोबेंजीन ले लेते हैं और हमेशा बेंजीन रिंग होगा उसी में फ्रीडल क्राफ्ट होगा। क्लोरोबेंजीन भाई क्योंकि ये चैप्टर टेन का है तो चैप्टर टेन का क्लोरोबेंजीन लेंगे। यहाँ पर आपका मान लीजिए यदि ओ एच होता तो फिनाल हो जाता, बाकी आप एल्किल ग्रुप ही जोड़ो ना, एल्किल हैलाइड यहाँ पर। बाकी आपका A L C L three आपको बताया ही गया, वो भी कैसा, निर्जल A L C L three की उपस्थिति में होता है। हम यहाँ पर क्लोरोबेंजीन ले रहे हैं, इसके पहले फिनाल का भी कराया, बहुत सारे बच्चों को डाउट रहता है कि सर ये कहाँ से फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया हमने कई बार पढ़ा, भाई एल्किल ग्रुप जोड़ना है यार, तो हमने आपको इसके पहले बताया एक आर्थो पोजीशन पे जुड़ेगा है ना, और एक पैरा पोजीशन पे जुड़ेगा। तो पैरा पोजीशन पे कैसे जुड़ेगा एल्किल ग्रुप, यहाँ पे आपका सी एल है और यहाँ पर पैरा पोजीशन पे सी एच थ्री जुड़ गया, तो एक आर्थो पोजीशन पर जुड़ता है और एक पैरा पोजीशन पर। यहाँ पर आप ओ एच जोड़ दो तो फिनाल का फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया बन जाता है। आर्थो क्रिसाल पैरा क्रिसाल आपने भी देखा ही बच्चों। तो आज के लिए इतना ही, और हम निरंतर आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए। आप, आप भी मेहनत करिए, आप भी पढ़ाई करिए और हम आपके लिए निरंतर काम करते रहेंगे। हाँ, नया प्लेलिस्ट बना उसे विजिट कर लो, और टेलीग्राम पे भी आपको कुछ जो भी मटेरियल है वो मिलता रहता है। Shiv Coaching Classes के नाम से टेलीग्राम है बच्चों, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।